Hello guys, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे पिछले दो वर्ष की कट ऑफ किसकी, वो भी ग्रुप सी क्लरिकल एग्जाम की। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इलाहाबाद हाई कोर्ट के अंडर जितने भी सिविल कोर्ट्स हैं उत्तर प्रदेश में, उनकी वैकेंसी आई है ग्रुप सी क्लरिकल एग्जाम के लिए। तो उसी के रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो बना रखा है कि पिछले दो वर्ष, चाहे वो 2017 का एग्जाम हो चाहे वो 2019 का एग्जाम हो, इसमें कितनी कट ऑफ गई थी लास्ट टू ईयर्स में, और इस समय क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करना क्या सही रहेगा या नहीं रहेगा। तो ये सारे पर्सपेक्टिव हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं टाइम वेस्ट ना करते हुए और डिस्कस करते हैं ये सब कुछ इस वीडियो में। अब सबसे पहले ये मैंने आपकी ऑफिशियल वेबसाइट, जी हाँ, इलाहाबाद की जो इलाहाबाद हाई कोर्ट की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे डाउनलोड किया है मैंने। तो ये एकदम से direct from the horse's mouth है। अब इसमें सबसे ऊपर लिखा है high court of judicature at Allahabad, the Uttar Pradesh civil court staff centralise recruitment 2016 to 17। तो ये हो गया आपका 2016 से 17 की कट ऑफ। और उसके बाद पोस्ट कोड था आपका क्लरिकल ग्रेड सी, और उसके बाद कैटेगरी, सब कैटेगरी वाइज और फाइनल कट ऑफ। ये सब आपका अगर आप राइट साइड में देखेंगे तो कट ऑफ मार्क्स हैं, और अगर लेफ्ट साइड में देखेंगे तो आपको कैटेगरी, हर एक कैटेगरी स्पेसिफिकली मेंशन है, चाहे सबसे पहले यूआर है, फिर उसके बाद ओबीसी, फिर एससी और फिर एसटी। अब उसके बाद यूआर की गई थी एक सौ छत्तीस दशमलव चार चार और उसके बाद ओबीसी की गई थी एक सौ चौंतीस दशमलव चार और उसके बाद एससी की गई थी एक सौ सत्ताईस दशमलव दो छः और उसके बाद एसटी की गई थी एक सौ सात दशमलव तीन चार और उसके बाद डीएफएफ यूआर की गई थी एक सौ अट्ठाईस दशमलव दो दो और उसके बाद ओबीसी की गई थी एक सौ बाईस दशमलव पाँच छः। ये सारी कट ऑफ है, चाहे वो डीएफएफ एससी हो, डीएफएफ एसटी हो, E S M U R, E S M U O B C, ये सारी कट ऑफ है हर एक कैटेगरी की। तो आप अपनी कैटेगरी वाइज अपनी कट ऑफ देख सकते हैं और एक एस्टिमेट लगा सकते हैं कि प्रीवियस ईयर में कितनी कट ऑफ गई थी। देखिए, एक्चुअली में कट ऑफ तो हर ईयर चेंज होती रहती है, बट प्रीवियस ईयर से ये फ़ायदा होता है एनालिसिस करने से कि हमें एक रफ आइडिया हो जा, हो जाता है कि कितना बेंचमार्क जा सकता है या फिर जाने वाला है इस वाले प्रेजेंट ईयर में, अगर पेपर उसी लेवल का आएगा। जी हाँ, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि पेपर जो है प्रीवियस जिस लेवल का आया था उसी लेवल का आएगा, तभी ये cut off, otherwise cut off बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। बट हम अभी के लिए प्रीवियस ईयर ही कट ऑफ डिस्कस कर रहे हैं, जो कि है कि फिर E S M S C है, E S M S T, physically handicap U R, physically handicap O B C, और उसके बाद W M U R, W M O B C, और उसके बाद W M S C, W M S T, ये सारी कैटेगरी वाइज आप अपनी कट ऑफ देख सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं और समझते हैं 2019 में जो एग्जाम हुआ है उसमें कितनी कट ऑफ गई है क्लरिकल पोस्ट ग्रुप सी की।
अब जैसे इसमें आप लेफ्ट साइड में देख रहे हैं अनरिजर्व्ड का और उसके बाद कट ऑफ मार्क्स का राइट साइड में, तो आप सबसे पहले पाएंगे कि यूआर का जो आप देख रहे हैं, यूआर का ये देखिए, यूआर का 126 गया है 126.8833 और ओबीसी का गया है 119.2294 और उसके बाद एससी का गया है एक सौ दशम, एक सौ चौदह दशमलव तीन पाँच शून्य शून्य और उसके बाद एसटी का गया है बानवे दशमलव छः छः बारह, बारह नहीं सॉरी वन टू, क्योंकि इसमें दशमलव के बाद आप याद रखिएगा अक्सर यही गलती हम सबसे हो जाती है, दशमलव नंबर के बाद छः छः एक दो होता है। फिर उसके बाद वुमेन जनरल एक सौ इक्कीस दशमलव छः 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 सात और उसके बाद वुमेन अदर बैकवर्ड क्लास एक सौ पच्चीस दशमलव तीन शून्य शून्य शून्य। ये सारी हैं हर एक कैटेगरी वाइज जैसे आप देख पा रहे हैं। अगर और आप अपने कैटेगरी वाइज नोट कर सकते हैं अपनी कट ऑफ, चाहे आप ई एस एम जनरल हो, E S M other backward class हो, E S M schedule tribe, E S M schedule caste, D F F general, D F F other backward class, D F F schedule caste, उसमें तो वैकेंसी नहीं आई थी। और उसके बाद D F F schedule tribe, physically challenge general, physically challenge other backward class, physically challenge schedule caste, physically challenge schedule tribe, sports person general, sports person other backward class, sports person schedule tribe और स्पोर्ट्स पर्सन शेड्यूल कास्ट, ये सारी कट ऑफ हो गई हर एक कैटेगरी वाइज। और मैं आपको एक बार जूम आउट करके वापस से रिवाइज करवा देता हूँ, अगर आप देख पाएँ कि 2019 की ये सारी कट ऑफ गई थी हर एक कैटेगरी की। अब बात आती है कि क्या हमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ अभी से बात करनी चाहिए कि क्योंकि अभी तक हमें ये नहीं पता कि पेपर कितने लेवल का आया है या फिर पेपर में कितने कैंडिडेट्स आएंगे, या क्योंकि क्या होता है कि हर बार अप्लाई जितने लोग अप्लाई करते हैं उतने एक्चुअल में आते नहीं, तो कई बार 50% अटेंडेंस हो जाती है, कई बार 60% भी हो जाती है। तो अभी से एस्टिमेट लगाना कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितनी होगी, ये एक बहुत गलत डिसीजन होगा। तो मेरा आपसे यही होगा कि आप अभी अपने एग्जाम पे फोकस करिए और अपना जो श्योर शॉट है, चाहे वो 2017 की कट ऑफ हो, चाहे वो 2019 की कट ऑफ हो, इन्हीं को एक बेंचमार्क मान के मान के चलिए, क्योंकि खुद से अभी एनालिसिस करना या फिर कोई अगर आपको बता रहा है तो वो एक बोगस आपको फॉल्स ड्रीम्स दे रहा है, वो रियलिटी नहीं है। रियलिटी यही है कि जब तक पेपर नहीं हो जाता तब तक एक्सपेक्टेड कट ऑफ का आइडिया लगाना बहुत नामुमकिन है। I literally repeat, नामुमकिन, क्योंकि आप नहीं पता कर सकते वहाँ कैसी कंडीशंस होंगी आने वाले दिनों में और जिस दिन एग्जाम होगा। ऑलराइट गाइस, ये था आज का वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कि जो allahabad high court में क्लरिकल group C की पोस्ट निकली है उसमें 2017 और 2019 में क्या कट ऑफ थी। अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लगा हो या फिर मैंने जैसे आपको बताने की कोशिश की, अगर मेरा पढ़ाने का ढंग आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक मेरे लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन होगी, जिससे मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस जिसमें मैं चाहे वो previous year allahabad high court के जो क्वेश्चन है वो आपसे जो डिस्कस करवा रहा हूँ और जिसका लिंक मैं आपके डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप जाके उसको ज़रूर देखिएगा। ऐसे मोटिवेशन के लिए प्लीज़ लाइक कीजिएगा, जिससे मैं ऐसा ही कंटेंट आपके लिए ला सकूं। ये था आज का वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए होते हो। Thank you.